Aditya Birla Fashion रिटेल, इस कंपनी ने की है शॉपिंग। आमतौर पर आप यहाँ शॉपिंग करने के लिए जाते हैं, लेकिन कंपनी भी शॉपिंग कर रही है और कंपनी ने क्या की है शॉपिंग बता रहे हैं कुशल। कुशल, एक्विजिशन?
एक्विजिशन सर, और लगातार यहाँ पर आदित्य बिरला फैशन पर हमारा फोकस बना हुआ है, क्योंकि हम दिसंबर में भी देखा था कि रिबॉक के लाइसेंसिंग राइट्स को इन्होंने एक्वायर किया था, तो वो एक बड़ी डील हो गई।
यस, हम्म,
फिर उसके बाद आप अभी देखिए ये जो एक्विजिशन किया है, इस पर भी जानकारी जो है काफी इंटरेस्टिंग निकल कर आ रही है। इसमें यहाँ पर इन्होंने हाउस ऑफ मसाबा करके कंपनी है, उसमें इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी नब्बे करोड़ में इन्होंने खरीदी है। अब हाउस ऑफ मसाबा क्या है, आप देखिए यहाँ पर मसाबा ब्रांड के तहत apparel, non apparel, beauty, personal care और एक्सेसरीज यहाँ पर ये बेचने का इनका कारोबार है कंपनी का। और एफ वाई नाइनटीन यानी कि प्री कोविड अगर आप देखें तो यहाँ पर जो टर्नओवर था कंपनी का सोलह करोड़, वो अब एफ वाई ट्वेंटी टू में अनुमान करके चल रहे हैं कि तीस करोड़ का टर्नओवर हो जाएगा, यानी कि डबल टर्नओवर की एक्सपेक्टेशंस लगाई जा रही है। एंड मोर इंपॉर्टेंटली यहाँ पर जो Masaba Gupta है, ये एक जानी मानी फैशन डिजाइनर है और अभिनेत्री जो Neena Gupta है उनकी बेटी है।
बहुत रिसर्च करके आए है ना?
<laughs>
इसके कुछ और तो नहीं है ऐसा कनेक्शन, डिस्क्लेमर कोई आपका?
नहीं नहीं सर, ऐसा नहीं है।
नहीं, नहीं कैसे नहीं है? जब कुणाल जी अगर डिस्क्लेमर दे सकते हैं, जब भी वो बलरामपुर चीनी रिकमेंड करते हैं, जबकि उनका कोई विवेक सरावगी साहब से कोई लेना देना नहीं है, बराबर है।
हम्म जी,
कुणाल जी को पूछ लेते हैं एक बार, कोई लेना देना नहीं, लेकिन है तो सरावगी।
हम्म तो वैसा ही है, नहीं वैसा ही है, सेम सर डिस्क्लेमर उनके कॉपी कॉपी डिस्क्लेमर।
हाँ, तो ऐसे में आपका डिस्क्लेमर नहीं बनता? हाँ, उनके जितना डिस्क्लेमर तो बनता है।
हाँ हाँ।
कुशल भी गुप्ता है। <laughs> बताइए कुशल जी।
सो डिस्क्लेमर ऑफ कोर्स कि मेरा uh, इस कंपनी से कोई रिलेशन नहीं है, तो यहाँ पर आपको uh, मैं अपने एंड से डिस्क्लेमर दे रहा हूँ, बट डेफिनेटली ये यहाँ पर जो कंपनी पर रिसर्च की है वो मेरी है। आप देखिए यहाँ पर जिस तरह से हाउस ऑफ मसाबा में इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी खरीदी है, ये काफी इंटरेस्टिंग है आदित्य बिरला फैशन के लिए। अब यहाँ पर फैशन, ब्यूटी और कॉस्मेटिक्स में और फर्दर कंपनी जो है आगे बढ़ती हुई नजर आएगी, ये एक एस्पेक्ट है। और दूसरा, जैसा कि मैं दिसंबर में बता रहा था कि इन्होंने रिबॉक के जो लाइसेंसिंग राइट्स एक्वायर किए हैं इंडिया में, वो इनके लिए फास्ट ग्रोइंग स्पोर्ट्स और एक्टिव वेयर सेगमेंट में बढ़ने का एक बढ़िया कदम बनता हुआ नजर आ रहा है। तो अलग अलग सेगमेंट्स में कंपनी जो है एंटर करती हुई नजर आ रही है और काफी बड़े लेवल पर यहाँ पर रिबॉक की आप देखिए डील होती हुई नजर आई थी अगस्त में, जहां पर जो एडिडास है उन्होंने रिबॉक को बेचा था एबीजी ग्रुप को करीब अट्ठारह हजार करोड़ रुपए की वैल्यूएशन पर। तो वैल्यूएशन इतनी हाई है और जिस तरह से यहाँ पर लाइसेंसिंग राइट्स लेते हुए नजर आ रहे हैं भारतीय बाजारों में, यहाँ पर फर्दर अगर सेल्स होती है तो आदित्य बिरला फैशन के लिए ये दोनों ही जो अधिग्रहण इन्होंने किए हैं या जो लाइसेंसिंग राइट्स और जो डील की बात मैंने मैंने की है, वो इनके लिए काफी ज्यादा मजबूती इनकी आई ग्रोथ में आती हुई नजर आ सकती है।
तो ये है आदित्य बिरला फैशन, यहां पर बड़ा एक्शन होता हुआ दिख रहा है एक्विजिशन के तौर पर। आइए चार्ट्स पर एक बार चेक लिया जाए आदित्य बिरला फैशन पर। सुमित जी देखिए जरा इसके चार्ट्स।
अनिल जी, कोई दिक्कत नहीं है स्टॉक के अंदर। मेरे को लग रहा है कि पोजीशंस होल्ड करके चले। स्टॉक आने वाले समय में एक अच्छा मूव ऊपर की तरफ दिखाएगा। 300 के ऊपर स्टॉक सस्टेन करना स्टार्ट हो चुका है और ये स्टॉक ऊपर में तीन सौ पच्चीस रुपए से लेके तीन सौ पचास रुपए तक का मूव आने वाले दिनों में जल्दी ही दिखाएगा। स्टॉक का स्ट्रक्चर मजबूत है, डिप्स में खरीदारी करें, एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड रख के चले।
ओके, एग्जिस्टिंग पोजीशन होल्ड करके चलें। AB Fashion यहां पर आपको रखनी है।